इस दीपावली बारह नवंबर ये चार राशियां बनेगी करोडपती। करोडपती बनने से स्वयम विधाता भी नहीं रोक पाएंगे इन चार राशिवालों को माला माल बनने से धन्वान बनने से क्योंकि माता लक्ष्मी की कृपा से इन चार राशिवालों पर पढ़ चुकी है। ये रोश्नी का त्योहार है। ये हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक है। दोस्तो दिवाली का पवित्र पावन धंतेरस से शुरू होकर। भाईदूज के दिन संपन्न होता है। ये पाँच दिवसिय त्योहार है जिसमें धंतेरस। छोटी दिवाली, दिवाली, गोवर्धन, पूजा और भाईदूज जैसे त्योहार मनाये जाते हैं। इस साल धंतेरस का त्योहार 10 नवंबर को मनाये जाएगा। छोटी दिवाली 11 नवंबर को ठीक अगले दिन दिपावली का पर्व 12 नवंबर को मनाये जाएगा। इस साल ये दीपावली बारह नवंबर दो हजार तेईज दिन रविवार को है आपको बता दें कार्थिक मास की अमावस्या को मनाई जाने वाली। की कृपा बरस्ती है यदि विधिविधान से और शुभ मुहूर्त में पूजा की जाए आपको बता दें। जैसा कि हिंदू धर्म में महाकाव्य रामायन में वर्नित है कि ये वह दिन है। जब भगवान राम देवी सीता और भगवान लक्षमन 14 साल जंगल में बिताने के ब अयोध्या में लोटे थे। इसके अलाबा ये भी माना जाता है कि धन की, देवी, माता लक्षमी का जन्म भी इसी दिन समुद्र मंथन के दोरान हुआ था। इसलिए दीपावली पूजा के दोरान देवी जो धन की देवी, माता लक्षमी है इनका पूजन सबसे बहुत ही विशेश फल दाई माना गया है। बहुत ही विशेश फल दाई माना गया है। बहुत ही विशेश फल दाई माना गया है। ये चार राशि वाले धनवान बनने वाले हैं। लोट्री लगने वाली है इन चार राशि वालों की ये चार राशि वाले करोडपती बनने वाले है। यूं कहें कि स्वयम विधाता भी नहीं रोक पाएंगे इन चार राशिवालों को करोडपती बनने से माला माल बनने से दोस्तों जिन खुशनसीब और भाग्यशाली चार राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो खुसी का माहौल रहेगा माता लक्षमी की कृपा दृष्टी इनके घर में लगातार बनी रहेगी और आपके घर परिवार की हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी माता लक्षमी की कृपा से मेश राशिवालों को आपको चारों तरफ से धन लाब होगा व्यापारी लोगों को धनलापके योग बन रहे हैं धार्मिक कार्य आपके घर परिवार में संपन्न हो सकते हैं नए कार्य को करने के लिए यह समय आपके लिए अनुकूल है जो भी आप नए कार्य का शुभारंभ करेंगे उसमें आपको निश्चत तौर पर सफलता मिलेगी इस दीवाली में बन रहे महालक्ष्मी योग में आपकी किस्मत चमकने वाली है माता लक्ष्मी की कृपा से मेश राशी के लोगों को कर्ज से मुक्ती मिल जाएगी मेश राशी वालों यदि आपको कोई कर्ज चल रहा है उस कर्ज से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा आश्मिक धनलाब के जबरदस्त राज योग हैं मेश राशी वालों इस दिवाली आपके लिए बन रहे हैं माता लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी जारों तरफ से आपको लाब ही लाब मिलने वाला है दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वह राशी है कन्या राशी जी हाँ दोस्तों कन्या राशी वालों को बता दे माता लक्ष्मी की जबरदस्त कृपा आपके उपर इस दिवाली पढ़ रही है जिससे आपके जीवन में अब खुशियों की बहार आने वाली है कन्या राशिवालों आपको बता दे इस दिवाली महाशुब संयोग से माता लक्ष्मी की कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे माता लक्ष्मी की कृपा से व्यापार के क्षेत्र में किये गए प्रयास आपके लिए अधिकतर सफल रहेंगे साथ ही साथ नौकरी की दशा में चल रहा प्रयास जल्द ही सफल हो जाएगा माता लक्ष्मी की कृपा से व्यापारी वर्ग के लोगों को काफी धन लाभ प्राप्ती के संकेत नजर आ रहे हैं साथ साथ जीवन साथी की तरफ से कोई खुश खबरी आपको मिल सकती है माता लक्ष्मी की कृपा से कन्या राशी वालों आपको नौकरी प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में पदोन्नती के साथ साथ वेतन वृद्ध के भी योग रहेंगे साथ ही साथ आप इस समय कोई नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं इसके भी प्रबल योग बन रहे हैं साथ ही साथ कन्या राशी वालों सामाजिक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्थ होगी कन्या राश्य वालों आपको चारों तरफ से इस दिवाली में लाब ही लाब मिलने वाला है जो व्यक्ति विद्यार्थी हैं उन्हें शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्थ होगी संभावना बन रही है और आपके द्वारा किये गए सभी प्रयास बहुत ही आसानी से सफल हो जाएंगे आप बड़ी से बड़ी मुश्किलों का समाधान निकाल लेंगे कन्या राश्य वालों आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा इस दीवाली में धन की देवी माता लक्ष्मी दोनों हाथों से धन की वर्षा करने वाली है धन प्राप्ति के अनेको योग कन्या राश्य वालों आपके लिए बन रहे हैं ये दिवाली आपके जीवन में चार चांद लगने वाले हैं आप दिन दुगनी रात चोगुनी तरक्की करेंगे इस समय का भरपूर लाब उठाएं। समय को अपने हाथ से ना जाने दें दोस्तों। इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशी आती है दोस्तों। वह राशी है तुला राशी है दोस्तों। तुल राशी वालों आपके जीवन में आने वाली धन संबंधित सभी परिशानियां दूर हो जाएंगी। आप अपने कार्यक्षेत्र में अपार सफलता प्राप्त करेंगे। चारों तरफ से आपको धन प्राप्त के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। माता, लक्षमी की कृप से धन कमाने के मार्ग में आने वाली सभी बाधाएं अब दूर होंगी। आप अपने कार्यक्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ेंगे। आपने अपने जीवन में जो सोचा भी नहीं होगा इतना आपको इससे लाब होने वाला है। आपके जीवन में चारों तरफ से पैसो का आगमन होगा आए के नए स्रोत आपको प्राप्त होंगे नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों की आए में वृध्धि होने के साथ साथ पदोन्नती होने की भी पूरी संभावना है माता लक्ष्मी की कृपा तुला राशिवालों इस दिवाली आपके उपर विशेश रूप स उपर लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टी पड़ रही है जिससे आपके जीवन में होंगी अब अपार खुशियां साथ ही साथ यदि आप कोई व्यापार को शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना आपकी अवश्य सफल होगी व्यापार में आपको सफ पूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें जो अगली खुस नसीब और भाग्यशाली राशी आती है दोस्तों वह राशी कुम्भ राशी है दोस्तों कुम्भ राशी वालों को बता दें धनकी देवी माता लक्ष्मी आपके उपर इस दिवाली सबसे अध के हुए थे वह भी अब सफलता पूर्वक पूरे हो जाएंगे अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वह पैसा आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है साथ ही साथ आप अपने सभी कर्जों से मुक्ति पाने में भी कामयाब रहेंगी आपके द्वा सुक शान्ति का वातावरन बना रहेगा कुम्भ राशिवालों आपके उपर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी साथ ही साथ यदि आप कोई नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो ये योजना सफल होगी आप नया वाहन या मकान खरीद सकते है इसके प्रबल योग बन रहे हैं और कुम्भ राशिवालों कहना गलत नहीं होगा माता लक्ष्मी की कृपा से इस दिवाली आपको चारों तरफ से धन लाभ प्राप्ति के अनेकों योग बन रहे हैं जबरदस्त धन प्राप्ति के संकेत इस दिवाली आपके लिए बनते वे नजर आ रहे हैं, आपको चारों तरफ से धन लाब होगा, घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा, माता लक्ष्मी की कृपा कुम्भ राशिवालों, इस दिवाली आपके उपर विशेश रूप से पढ़ रही है, समय का भरपूर लाभ उठाएं और इस मौके को अपने हाथ से ना जाने दें, तो दोस्तों, ये थी वो खुशनसीब और भाग्यशाली चार राशियां, जो कि इस दिवाली में माता लक्ष्मी के आशिरवाद से धन से माला माल होने वाली है, इन चार राशिवालों को माता लक्ष्मी का आशिरवाद, इस दिवाली में अ कमेंट बॉक्स में जैमाता लक्षमी अवश्य लिखें ज्यादा से ज्यादा विडियो को शेर करें